हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेक टो हिंदी मिरर चैनल हिंदी मिरर पर फिसे आपका स्वागत है जो इस्टुडेंट्स अभी पांस तारिक में जिनका परियावरन यानि के एन्वार्मेंट का जिनका पेपर होने वाला है पीए पीकॉम और साथ में बीसी सेकिंडियर थर्डियर क सभी के लिए हिंदी मिरर की तरफ से तयारी कराई जा रही है अगर अभी तक आपने जो हमारी प्लेइलिस्ट है नहीं चेक की है तो उसको चेक कर लिजिए वहां पर आपके प्रिवेस कोशन पेपर भी अपलोड है और साथ में आपके जो इंपोर्टेंट कोशन्स हैं उस अबजेक्टिव टाइप नहीं आएगा आपका पेपर ऑबजेक्टिव टाइप ही आएगा तो तयारी करिए अच्छे से और हिंदी मिरर की तरफ से बहुत आपकी हिल्प हो रही है तो वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है वीडियो शुरू होने से पहले और एक शेयर भी बनता है क्योंकि आप share करते हैं तो आप किसी की care करते हैं ठीक है तो आप second year, third year जितने भी student इक दूसरे को जानते हैं सब को ये video share किजीए जीससे सभी की help हो सके और एक beneficial video सभी student तक पहुंसके और hindi mirror से भी तक अभी तक नहीं जुड़े हैं सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजे क्योंकि अभी आर्ट 25 हो चुकी है अब आपके पास सिर्फ आर्ट या नो दिन पचे हैं तयारी के लिए तब तक आपकी बहुत अच्छे से तयारी करा दी जाएगी तो बने रहना है और यहां पर जो कोशन्स हम लेकर आए हैं आज आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक हैं एक तो आपका वन संसाधन से संबंदी थे जल संसाधन से संबंदी थे और उरजा संसाधन से संबंदी थे और यहां से तीनों टॉपिक से 100% कोशन्स आपके बनेंगे और जो इतने भ चाल प्राष्ण विश्व में पर्यावरन अवनयान एक गंभीर समस्या है इस समस्या का पर्मुकारण है ये जो दो कथन दिये गए हैं दोनों ही कतन सही है या फिर एक इगतन सई ही है ये फिर दोनों गलत है तो यहाँ पर आपको देखना है तो सीधा सीधा इसका हम आपको आंसर बता देते हैं इसका D जाएगा इसमें A सत्य है प्रंतु R जो है आंशिक रूप से ही सत्य है ठीक है दोनों ही सत्य है लेकिन हम इसको 100% नहीं कह सकते कि इस समस्य का परमुकारण मिट्टी व्यवनों का अवनयन ही है और भी पहुत सी चीजें हैं जिसे पर्यावरण अवनयन एक समस्या बन रहा है तो चली आगे चलते हैं निर्वन्यकरण से होता है मरदापरदन, प्राकरतिक्विना, सुखा या फिर ये सभी तो निर्वन्यकरण से क्या हो सकता है ये आपको बिल्कुल अगर आप आंसर सोच रहे हैं इसमें भी डी तो बिल्कुल सही है ये सभी कारण है चिपको अंदोलन का संबंद है ये आपका 100% कोश्चन जाएगा अब ये जो प्रश्चन है जरूरी नहीं आपसे यही उप्शन प से बिल्कुल कोश्चन पढ़ते ही आपको आंसर समझ में आ जाना चाहिए था कि वन से संबंद दित था पी चिपको अंदोलन को बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए यहां से प्रश्चन 100% बनेगा और ये प्रश्चन भी आपका 100% बनेगा पाजयों 16 सितंबर 21 मार्च या सुन्दरलाल बहुगुणा से इंद्रा गांदी मेधा पाटे कर या उप्रोफ में से कोई नहीं तो कोई नहीं कि तो मैंने आपको बोली रखा है कि इसको एलिमिनेट कर देते हैं mostly तो यहां पर अगर आप पाचवे का आंसर सोच रहे हैं ये तो बिल्कुल सही है सुन्दर तो आपको 35 अबाव लाने ही होते हैं चले निम्रलेकित में से जैविये परिस्तितिक तंत्र के संग रख्षन तथा प्रबंदन की दिशा में कदम नहीं हैं समाजिक वानी की राश्ट्रियोध्यान जल्विद्द परियोजनाई वन्यजी अभ्यारन्य तो शिक्स का अगर आप आंसर सोच रहे हैं सी तो बिल्कुल सही है जल विद्यूत परी योजनाएं नेक्स्ट हम चलते हैं कोशन आपका सेवन किसी भी शेत्र के जल भाजक शेत्र में वनी करण को सरवोच प्रात्मिक्ता परदान करनी चाहिए क्योंकि मनोरंजन के लिए शेत्र प्राप्त होता है नदियों का जल परवान नियंत्रित होता है पशुपालन कार्य उत्पन संपंता में रधी होती है क्यों प्रात्मिक्ता देनी चाहिए यह इसमें बताना है तो सेवन का नदियों का जल परवान नियंत्रित करते हैं कौन जली भाजक शेत्र वनी करण के जो है शेत्र होते सब्सक्राइब अगर आप सोच रहे हैं तो बिल्कुश सही है यहां परेट कड ल AA राज नहीं यह पर प्रद्थे नहीं तो तीन तो पूंशन है जब कहन राज आ होता है नित्त है औומר काई लो प्रद्थे गल जल संसाधन प्रधिक ऐकी कुल आयतन व्हुंड पार्दू में तो при वर्भी जल का प्रतिशत योगदान है जल्दी से इसका अंसर सोच लिजिए, क्या आप सोच रहे हैं इसका आइस का अंसर आजर सोचा है, C.0.6 तो विलकुछ सही है, प्रतुवी के जल, कुल जल, आयतन में भूगरभी जल का प्रतिशत 0.6 होता, ये आपका 99 में जा सकता है अब आते हैं नेस कोशन पर अब ये इसमें तो बहुत पुराना ये पुछा गया है 2011 में तो इसको तो आप रहने दें क्योंकि 2011 का आप से नहीं पुछा जाएगा नेस कोशन है भारत में नविंतम राष्ट्य जनलिती लागू की गई तो ये आपका बताना है 2012 बारा आठ या पंद्रा तो राष्ट्य जनलिती लागू कब हुई थी थी काप का अंसर जाएगा सी 2012 में इसके बाद के भी आखड़े देखने पड़ेंगे चली आगे चलते हैं भार में जल संगरक्षन में जल संगरक्षन वर्ष निम्न में से किसे घोशित किया गया ये अच्छा प्रशन है ये बन सकता है 2012-13-14 या फिर पंद्रा तो जल्दी से इसका आँसर सोच लीजे इसका आँसर आपका जाएगा भी 2013 नेस्ट कोशन है इन में से भारत किस राज यहां पर यह भारत होगा भारत में जलसा अंसर पहले इसका अंसर आपका पांचवे का अंसर जाएगा ए असम ठीक है भारत के किस राजे में सर्दी के महिनों में बाढ़ा आती है असम तमिलाडू केरल या फिर पश्चिम बंगाल तो शिक्स का अंसर अगर आप सोच रहे हैं अब देखिये उपर जो आपको प्रशन दिये गए हैं वे आपके आठ प्रशन थे किसे बन से संबंदित अभ यहां पर जल संसाधन शुरू हो चुका है यहां पर चटा प्रशन आपका खतम हो चुका है सात्वे पर हैं इन में से कौन एक भारत में अती सूखा प्रभावी छेत्र हैं अरावली पहाडियां राजिस्तान का पूरी भाग सीमांद्र का आंत्रिग भाई या गुजरात का कच्छ छेत्र बहुत अच्छा प्रशन है एक्जाम के पॉइंट ओफी से चलिए देखते हैं इसका आंसर साथवेग अगर आप साच रहे हैं डी गुजरात का कच्छ छेत्र तो बिल्कु सही है अती सूखा प्रभावी छेत्र है ये नैस कोस्टन है निम्ले लिकिते हैं से किन राज्यों में कावेरी जल विवाद का विशे महत्तो पूर्ण था अब नहीं है पहले था 100% आप इसक पूर्ण है तो एट का अंसर अगर आप सोच रहे हैं जी केरल तमिलाडू तो बिल्कु सही है सी आपका इसका अंसर जाएगा किशन गंगा परियोजना विवाद है ये प्रशन भी इंपोर्टेंट है विवाद तो आप सारे ही पढ़ लिजिए भारत बांगला देश के मध जम्मुकष्मेर हीमाजर पर्देश के मध ए असम पश्चमी बंगल के मध भारत पाकिस्तान के मध तो नाइन का अगर आप सच रहे हैं आंसर डी भारत पाकिस्तान के मध थो बेलों को सही है और ये प्रशन तो आपको करना ही चाहिए नेक्स रोशन है आपका बगली हार परियोजना अवस्तीते अच्छा प्रशन है 99 मिस को आप मानकर चल सकते हैं टैन का चिनाब नदी रावी नदी धेलम नदी या फिर सतलज नदी तो आपका जो बगली हार परियोजना है वह चिनाब नदी पर है क्या समस्यां पैदा होती है परियावरन की बान परियोजना से कुछ पादप जनतु प्रजातियों का विलुपती करण हो जाता है मैंने आपको बता रखा है कि उप्रोख कोई नहीं तो अगर यह है तो इसका मतलब आंसर यही जाना है 100 परसेंट नहीं जाता लेकिन 90 परसेंट यही जाता है चलिए आगे चलते हैं 12 पर हम आ चुके हैं निमले लिकित में से किस दिन विश्व जल दिवस मनाया जाता है 100 परसेंट मन के चलिए और यह प्रशन में हर स्लाइड में आपके लिए लेकर आती हूँ और मुझे लगता है इसका आंसर सभी को मालूम होगा तो हम इसका आंसर आपको नहीं बताएंगे चलिए आगे चलते हैं आपके अब हम आ चुके हैं उर्जा पर उर्जा संसाधन पर यहां से प्रशन देखते हैं आपके कौन-कौन से बन सकते हैं पहला प्रशन निमले लिकित में से कौन एक परमपरागत उर्जा स्रोत नहीं है बहुत आच्छा प्रशन है जल्दी से इसका आंसर आप सोच के बताईए इस वाली स्लाइड में भी आपको ग्यारा प्रशन मिलेंगे तो इसका आंसर पैट्रोलियम, कोईला, बायो मास उर्जा या फिर परमानु उर्जा तो आंसर अगर आपने सोचा है बायो मास उर्जा तो बेकुल सही सोचा है आंसर चलिए नेस कोशन आपका निमले निकित में से कौन एक गैर परमपरागत उर्जा स्रोत नहीं है उप्शन देखते हैं इसके क्या जा रहे हैं परमानु उर्जा, सोर उर्जा, या फिर ज़ारिय उर्जा, या फिर पवन उर्जा तो दूसरे का अगर आपने सोचा है आंसर परमानु उर्जा तो बिल उप्रोफ सभी तो अभी जस्ट में आपको बताया था कि अगर उप्रोफ सभी आता है तो वही माना जाता है देखे जनसंक्या वरद्दिवरी उड़जा की मांग बढ़ रही है संपन जीवन सैली से समझ रहे हैं कि जैसे सभी घरों में इसी लग रहे हैं कि घर में चार-चा तो यह उड़जा की मांग बढ़ी रही है और आजकल लैप्टोप, फोन सभी उड़जा से ही आपके चार्ज होते हैं तो इसलिए यह आर्थिक विकास हो रहा है तो इसलिए से इसकी मांग बढ़ रही है चले आगे चलते हैं भारत में ज्वारिय उड़जा का उत्पादन किया जा रहा है कच चेतर में सुंद्रवन डेल्टा चेतर में गोदावरी डेल्टा चेतर में या फिर महानदी डेल्टा चेतर में तो फोर का अगर आप आंसर सोचे रखें हैं बताईए जल्दी से कौन सा सोचा है अगर एक कच चेतर में तो बिलकुत सही है नेक्स विश्व की सबसे बड़ी सोर वाश्व प्रणालिक की स्थापना निम्न में से भारत के किस शेत्र में की गई है सिमांद्र में तमिलनाडू, कर्णाटक, महाराश्टर ये वाला प्रशनी बहुत मैतोपूर्ण है ये आपका जो है नौलिज बेस बन सकता है और ये प्रशन आपसे पुछा जा सकता है जरूरी नहीं यहाँ पर वही ओप्शन पूछे जाएं प्रशन यही पुछा जा सकता है ओप्शन कुछ और हो सकते हैं नेक्स्टर इसका आंसर आप क्या सोच रहे हैं हमारा फाइब का आंसर अगर आपने सोच लिया है ये सीमहंद्र तो बिल्कुछ सही है लगा लीजिए इसको चलिए आगे चलते हैं बायो गैस एक घुलन शील गैस जो परमुक रूट से देखती है मिथेन वे ऑक्सिजन अगर आपने सीमह देखेती है Já